हेलो दोस्तों, मैं Aakash Garg आज इस वीडियो में आप सभी को standard age proof और Non-standard age proof के बारे में बताने वाला हूं। तो अगर आप कोई भी लाइफ इंश्योरेंस लेना चाहते हैं तो उसके लिए आपको age proof देना होता है। बिना age proof आप लाइफ इंश्योरेंस पॉलिसी को नहीं ले पाएंगे। तो अगर आप LIC में पॉलिसी लेना चाहते हैं तो LIC दो तरह के age proof को एक्सेप्ट करती है। एक है standard age proof और दूसरा है Non-standard age proof. तो आइए जान लेते हैं कौन-कौन से standard age proofs होते हैं और कौन-कौन से Non-standard age proofs होते हैं। जो standard age proofs होते हैं उसमें आपका बर्थ सर्टिफिकेट आता है, school certificate, baptism certificate, PAN card, driving licence, passport या जो आपका आधार कार्ड है और उस पर full date of birth mention है, वो यहाँ पर standard age proof होते हैं। तो अगर हम बात करें बर्थ सर्टिफिकेट की, तो जो भी आपकी सिटी में म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन या अगर आप किसी गांव में हैं तो आपके तहसीलदार या जो ग्राम पंचायत हैं उनकी तरफ से जो बर्थ सर्टिफिकेट है वो इश्यू किए जाते हैं। तो आप बर्थ सर्टिफिकेट को standard age proof की तरह यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। उसके अलावा स्कूल सर्टिफिकेट जो आपको स्कूल से मिल जाते हैं, जैसे कि आपकी टेंथ की मार्कशीट या ट्वेल्थ की मार्कशीट। उसके बाद जो बैप्टिज्म सर्टिफिकेट है ये कैथोलिक चर्च से मिल जाता है। जो लोग चर्च जाते होंगे उनको इस बारे में पता होगा, वो इस सर्टिफिकेट को बनवाकर standard age proof में यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद पैन कार्ड आप ऑनलाइन बनवा सकते हैं और इसी के साथ साथ जो ड्राइविंग लाइसेंस है वो भी आप standard age proof में यूज़ कर पाएंगे। उसके बाद पासपोर्ट आप ऑनलाइन बनवा सकते हैं अगर आपने अभी तक पासपोर्ट नहीं बनवाया है। उसी के साथ साथ जो आपका आधार कार्ड है वो भी यहाँ पर आप standard age proof में यूज़ कर पाएंगे। आधार कार्ड में आपको ये बात याद रखनी है कि जो आपकी पूरी डेट ऑफ बर्थ है उस पर मेंशन होनी चाहिए। काफ़ी आधार कार्ड ऐसे हैं जिन पर complete date of birth enter नहीं होती है, उन पर सिर्फ और सिर्फ ईयर मेंशन होता है। तो आपकी पूरी डेट ऑफ बर्थ जिसमें आपकी डेट, मंथ और ईयर उसमें मेंशन होना चाहिए, वही आधार कार्ड आपका standard age proof में काउंट होता है। तो आइए अब बात करते हैं Non-standard age proofs की। तो सबसे पहले यहाँ पर आता है ESIS card. तो अगर आप कहीं पे जॉब करते हैं तो वहाँ पर आपको ESI card मिला होगा, तो उसको आप Non-standard age proof में यूज़ कर सकते हैं। उसके अलावा जो आपका वोटर कार्ड है, राशन कार्ड है, या जो भी आपके गांव के पंचायत है उससे आपको सर्टिफिकेट मिला है, या आपके पास कोई सेल्फ डिक्लेरेशन है, या आपके पास कोई एफिडेविट है, तो उसको आप Non-standard age proof में यूज़ कर सकते हैं। इसी के साथ साथ यहाँ पे एक होरोस्कोप भी होता है जो कि हिंदू फैमिली में होता है। जो हिंदू फैमिली होती है उसमें एक भाई या आप बुक समझ सकते हैं, उसकी मदद से भी आप Non-standard age proofs दे सकते हैं। उसके बाद अगर आपके पास आपका आधार कार्ड है और उसमें सिर्फ और सिर्फ आपकी ईयर ऑफ बर्थ मेंशन है, यानी कि उसमें डेट और मंथ मेंशन नहीं है, तो वो आधार कार्ड आपका Non-standard age proof में काउंट होता है। अगर आप किसी मुस्लिम व्यक्ति की पॉलिसी करते हैं तो उनका जो मैरिज सर्टिफिकेट होता है वो भी यहाँ पर Non-standard age proof में काउंट होता है। तो यहाँ पर आप स्क्रीन पर देख सकते हैं कौन-कौन से standard age proofs हो गए और कौन-कौन से Non-standard age proof होंगे। आप standard age proof में डोमिसाइल सर्टिफिकेट भी काउंट कर सकते हैं। इसी के साथ साथ जो standard age proof है उसमें अगर आप डिफेंस डिपार्टमेंट में हैं तो आपको जो भी आईडी कार्ड मिला है वो भी आप यहाँ पर standard age proof में लगा सकते हैं। तो ये सभी डॉक्यूमेंट्स आप Standard और Non-standard age proof में यूज़ कर सकते हैं। आइए अब बात करते हैं कि अगर आपके पास Non-standard age proof है तो उसका आपको क्या-क्या नुकसान हो सकता है। तो अगर आपके पास यहाँ पर Non-standard age proof है तो हो सकता है आपको इंश्योरेंस लेते समय कुछ एक्स्ट्रा प्रीमियम देना पड़े। मान लेते हैं कोई व्यक्ति है जिसकी उम्र है 25 साल की और उसके पास standard age proof है, और एक व्यक्ति ऐसा है जिसके पास Non-standard age proof है। तो यहाँ पर अगर एक 25 साल का व्यक्ति जिसके पास standard age proof है उसको एक हज़ार रुपये का प्रीमियम पे करना होगा, तो यहाँ पर जो एक Non-standard age proof वाला व्यक्ति है उसको यहाँ पर एक हज़ार एक सौ पचास रुपये का प्रीमियम पे करना होगा। यहाँ पर जो Non-standard age proof वाला व्यक्ति है उसको एक लाख रुपए के सम एश्योर्ड पर एक सौ पचास रुपये का अमाउंट एक्स्ट्रा पे करना होता है। इसी तरह से मान लेते हैं कोई Standard एज वाला व्यक्ति दस लाख रुपए का इंश्योरेंस लेते हैं और जो उसका प्रीमियम है वो दस हज़ार रुपये है। उसी तरफ एक Non-standard age proof वाला व्यक्ति दस लाख रुपए का इंश्योरेंस लेता है तो उसको एक्स्ट्रा प्रीमियम पे करना होगा, उसको यहाँ पर ग्यारह हज़ार पाँच सौ रुपये पेमेंट करनी होगी। यहाँ पर एक लाख रुपए के सम एश्योर्ड पर आपको एक सौ पचास रुपये एक्स्ट्रा ईयरली चार्जेस पे करने होते हैं, जिसे हम एज प्रूफ एक्स्ट्रा चार्जेस कह सकते हैं। तो अगर आपको ये पैसे बचाने हैं तो आपको पहले अपने Non-standard age proof को standard age proof बनाना होगा। तो उसके बाद अगर आपके पास Non-standard age proof है तो यहाँ पर आपको वो प्लान्स नहीं मिल पाएंगे जिनमें टर्म राइडर होता है या जिसमें टर्म एश्योरेंस होता है, तो आपको वो टर्म राइडर वाले प्लान्स नहीं मिल पाएंगे। जैसे कि अगर हम बात करें जीवन लक्ष्य की, तो ज़्यादातर लोग उसको टर्म राइडर ऐड करा के लेते हैं, तो आप उस तरह के जो प्लान्स हैं वो इसमें नहीं ले पाएंगे। उसके बाद यहाँ पर अगर आपकी उम्र 50 साल या 50 साल से ज़्यादा की है तो आप लाइफ इंश्योरेंस नहीं ले पाएंगे अगर आपके पास Non-standard age proof है। 50 साल से ज़्यादा के व्यक्ति अगर आप हैं और आपके पास standard age proof है तो आप पॉलिसी ले सकते हैं, लेकिन अगर आपके पास Non-standard age proof है और आपकी उम्र 50 साल से ज़्यादा हो चुकी है तो आप इंश्योरेंस पॉलिसी नहीं ले पाएंगे। इसी के साथ साथ अगर आपके पास standard age proof है तो आप 25 साल से ज़्यादा की पॉलिसी ले सकते हैं, लेकिन अगर आपके पास Non-standard age proof है तो आप 25 साल से ज़्यादा की पॉलिसी टर्म नहीं ले सकते हैं। एक Non-standard age proof वाले व्यक्ति को ज़्यादा से ज़्यादा 25 साल के लिए ही पॉलिसी दी जा सकती है, यानी कि जो पॉलिसी टर्म है वो मैक्सिमम 25 साल की होगी। उसके बाद हम बात करें सम अंडर कंसिडरेशन की, तो ज़्यादा से ज़्यादा एक Non-standard age proof वाले व्यक्ति को 5 लाख रुपए का इंश्योरेंस दिया जा सकता है। हालांकि जो एक standard age proof वाला व्यक्ति होगा उसके लिए यहाँ पर कोई भी लिमिट नहीं होती है। उसी के साथ साथ यहाँ पर हम लास्ट पॉइंट की बात करें तो यहाँ पर जो भी Non-standard age proof वाले व्यक्ति होते हैं उनकी मैक्सिमम मैच्योरिटी एज पैंसठ साल की होनी चाहिए, यानी कि उनकी जो पॉलिसी की मैच्योरिटी है वो ज़्यादा से ज़्यादा 65 ईयर्स तक की एज की होनी चाहिए। तो अगर आपके पास Non-standard age proof है तो इस तरह के नुकसान आपको हो सकते हैं। आपको एक्स्ट्रा प्रीमियम भी देना होगा, इसी के साथ साथ आप टर्म राइडर भी नहीं ले पाएंगे। ये जो रिस्ट्रिक्शंस हैं वो Non-standard age proof वाले व्यक्तियों के लिए लगाई गई हैं। तो इसीलिए ज़रूरी है कि आप सबसे पहले आपका अगर Non-standard age proof है तो उसको standard age proof में कन्वर्ट कराएं या उसमें कोई अपडेट कराएं, जिससे आप यहाँ पर काफ़ी अच्छे बेनिफिट्स जो हैं वो ले सकें। तो उम्मीद करता हूँ अब आपको standard age proof कौन से होते हैं और Non-standard age proof कौन से होते हैं उनके बारे में पता चल गया होगा, और इसी के साथ साथ ये भी पता चल गया होगा कि Non-standard age proof होने के आपको क्या-क्या नुकसान हो सकते हैं। फिर भी अगर आपको कोई डाउट है तो वो आप कमेंट में पूछ सकते हैं, मैं जल्दी से जल्दी उसका रिप्लाई करने की कोशिश करूंगा। और ऐसे ही वीडियोस आप चाहते हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। मैं आपके लिए ऐसे ही वीडियोस लाता रहता हूं। धन्यवाद।